और ये देख सकते हैं आप लोग, ये माधवानंद बाबा जी का मंदिर है और ये बगल में शंकर जी का मंदिर।
असली स्थान ब्रह्माइन माई का यही है।
अच्छा
ब्रह्म बाबा ब्रह्माइन माई का समाधि स्थान ये है।
जी,
और उन्हीं ने इन्हीं की कृपा से जब उनके ऊपर कृपा इनकी हुई उन्हों इन्होंने उनको आदेश दिया।
अच्छा अच्छा अच्छा, बाबा ने आदेश दिया तब बना।
हाँ हाँ।
ये हनुमान जी का मंदिर है, मैं आप लोगों को चलिए दर्शन कराता हूँ। और ऊपर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है श्री हनुमान गढ़ी। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक न्यू ब्लॉग वीडियो में। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप लोग बढ़िया होंगे। और गाजीपुर में ही एक फेमस स्थान है माधवानंद बाबा ब्रह्म बाबा जी का स्थान, जो कि अति प्राचीन स्थान है। और यहाँ पर काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं माधवानंद बाबा जी का दर्शन करने। और बगल में ही हनुमान जी का भी मंदिर है, जिसे संत आचार्य त्रिवेणीदास महाराज जी ने बनवाया था, जो कि जानते हैं आप लोग चकेरी धाम के मठाधीश हैं। और जो ब्रह्म बाबा जी का स्थान है ये काफ़ी अति प्राचीन है। और यहाँ पर नवंबर और दिसंबर और श्रावण श्रावण मास में काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगती है। यहाँ पर दूर दूर से लोग श्रद्धालु आते हैं दर्शन करने। तो मैं चलिए आप लोग को इस ब्लॉग में माधवानंद बाबा जी का दर्शन कराते हैं और आप लोग को हनुमान जी का दर्शन कराते हैं और यहाँ पर माधवानंद जी के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। और ये जो आप लोग देख रहे हैं गांव, ये madnhi गांव है। madnhi गांव के बगल से ही ये रास्ता देख रहे हैं आप लोग, आई है बाबा के धाम पर। और ये देखिए जल निगम वाली यहाँ पर पाइप है और इस सामने है माधवानंद जी बाबा जी का स्थान और बजरंग बली का। तो चलिए मैं चलता हूँ और आप लोग को दर्शन कराता हूँ। और यहाँ पर जो बाबा होंगे उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे यहाँ के बारे में। थोड़ा रास्ता आप देख रहे हैं, इधर भी थोड़ा बहुत यहाँ पर टूटी फूटी है। और ये पूरा देख रहे हैं आप लोग, ये पूरा गांव का एरिया है भाई। तो देख रहे हैं यहाँ पर गेहूं का भी कटाई का भी सीजन चल रहा था, तो पूरा कटाई उटाई हो गई है। और भाई आप लोग ये देख सकते हैं यहाँ पर लाइट भी लगाई गई है, सामने ऊपर देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर लिखा गया है अति प्राचीन पूजनी श्री माधवानंद ब्रह्म बाबा madnhi, यहाँ पर ऐसा कुछ लिखा गया है। चले चलते हैं, एंट्री करते हैं। और ये देख सकते हैं आप लोग, ये माधवानंद बाबा जी का मंदिर है और ये बगल में शंकर जी का मंदिर है और इसके आगे हवन कुंड बना हुआ है। मैं आप लोग को माधवानंद बाबा जी का दर्शन भी कराएंगे। और यहाँ पर उसके जस्ट बगल में ही यहाँ पर बजरंग बली का भी स्थान है, मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। और यहाँ देखिए पूरा पानी पीने की व्यवस्था है और यहाँ पर काफ़ी साफ़ सफाई है। और ये देख सकते हैं आप लोग हनुमान जी का ये स्थान है, मैं आप लोग को दर्शन कराऊंगा। और इसके आगे जाएंगे, ये देखिए जो पाइप सरकार के द्वारा लगाई जा रही है जल निगम वाली, ये पाइप यहाँ पर रखा गया है। और ये स्थान है जो यहाँ के पुजारी हैं, जो बाबा रहते हैं यहाँ पर, ये उनके रहने का यहाँ पर स्थान है। आप लोग देख सकते हैं इसमें गेट भी लगा गया, गेट भी लगाया गया है। ये देख सकते हैं यहाँ पर लोग बैठे हुए भी हैं। ये पूरा अभी नया लग रहा है, बना हुआ है, आरसीसी हुआ है। और यहाँ पर सुलभ शौचालय भी बनाया गया है जिससे लोगों को दिक्कत ना हो। ये पूरा एरिया आप लोग देख सकते हैं। ये देख सकते हैं भाई, इसमें फिलहाल लाइटिंग में ताला बंद है। और बगल में ये देख सकते हैं यहाँ पर कुछ निर्माण कार्य चल रहा है भाई।
इस साइड में आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं अभी ये ढलाई वाली मशीन है, छोटी छोटी सी मशीन रखी गई है। और इस सामने भी कुछ यहाँ पर जहाँ पर बाबा के रहने का स्थान है वहाँ पर उसके जस्ट बगल में इस साइड में यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कुछ निर्माण कार्य किया गया है। और यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ पर भी निर्माण कार्य अभी देखिए खुदाई करके यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग इसमें पिलर बनाए जा रहे हैं। ये देख सकते हैं आप लोग चारों तरफ। और ये पूरा एरिया देख सकते हैं, पूरा आप लोग देखने में काफ़ी अच्छा व्यू आ, आ रहा होगा। साइड में देख सकते हैं। और मेरे साथ मेरे छोटा भाई है, मामा के लड़के हैं, अश्विनी भाई हैं। और आया था मैं यहीं पे, तो मैं सोचा कि आप लोग को माधवानंद बाबा जी का दर्शन भी करा देता हूँ, क्योंकि यहाँ के बारे में काफ़ी फेमस स्थान है, यहाँ के बारे में बहुत कम लोगों को पता है। तो मैं सोचा कि क्यों ना माधवानंद बाबा के बारे में लोगों को भाई जानकारी, लोगों तक जानकारी पहुँचाई जाए। चलिए चलते हैं, आप लोग आप लोग को माधवानंद बाबा जी का दर्शन कराते हैं। ये सामने आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर घंटा बांधा बांधा गया है और ये है यज्ञशाला, यहाँ पर बनाया गया है, यहाँ हवन कुंड बनाया गया है। यहाँ पर जो लोग आते हैं मन्नत माने रहते हैं, उनकी मन्नत पूरी हो जाने के बाद यहाँ पर हवन हवन पूजा अपना कराते हैं और बाबा जी को प्रसाद चढ़ाते हैं। और आज पूरा खाली है, यहाँ पर जैसे कि लोग आते रहते हैं, कोई फिक्स टाइम नहीं है। और यहाँ पर यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, बगल में शंकर जी का मंदिर है, तो मैं आप लोग को शंकर जी का भी दर्शन कराऊंगा। और यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ पर भी लिखा गया है पूजनी श्री माधवानंद ब्रह्म बाबा अति प्राचीन मंदिर। तो ये सामने जैसे भी एंट्री करेंगे आप लोग को ये सामने देखिए घंटा यहाँ भी बांधा गया है। और यहाँ पर ये दान पेटी है, अगर आप कुछ दान करना चाहते हैं बाबा के नाम से तो दान कर सकते हैं। और ये है माधवानंद बाबा ब्रह्म बाबा जी का और बरमाइन मा, बरमाइन मा, माता जी का ये स्थान है, ये पूरा आप लोग देख सकते हैं। और मैं आप लोग को चारों तरफ से दिखा देता हूँ। यहाँ पर लोग आते हैं दूर दूर से, देख रहे हैं आप लोग, फूल माला यहाँ पर चढ़ाया गया है। और यह बहुत अति प्राचीन स्थान है और बहुत ही प्रसिद्ध स्थान है। गाजीपुर में आप जितने भी प्रसिद्ध स्थानों में से यह स्थान एक प्रसिद्ध स्थान है। यहाँ पर लोग दूर दूर से आते हैं। यहाँ के बारे में मैं जानने की कोशिश करूँगा, यहाँ पर जो पुजारी हैं उनसे भी। ये पूरा देख सकते हैं आप लोग। ये आप लोग देख रहे हैं श्री माधवानंद ब्रह्म बाबा जी का स्थान, उसके जस्ट बगल में इस साइड में यहाँ पर देखिए अब शंकर जी का ये मंदिर है, ये देख सकते हैं आप लोग। और उसके बाद यहाँ पर देखिए नंदी बाबा जी का स्थान है, यहाँ पर बनाया गया है। और ऊपर यहाँ प्रथम पूज्य देख सकते हैं गणेश जी। और जब जब यह मंदिर बनी है उसकी यहाँ पर तिथि भी दी गई है, देख सकते हैं लिखे लिखा गया है दिनांक इसमें देख सकते हैं आप लोग बाईस दो दो हज़ार चौबीस madnhi ghazipur लिखा गया है। और ये सामने आप लोग देख सकते हैं शंकर जी का मंदिर, यहाँ पर ये देख सकते हैं उनका स्थान है। यहाँ पर लोग देखिए, अरे एक मटका टाइप है उसमें पीतल का, और उसमें से पानी टपक रहा है, क्योंकि गर्मी का सीजन आप लोग जानते हैं। पूरा ये अंदर का व्यू आप लोग देख सकते हैं।
और यहाँ पर जस्ट बगल में यहाँ पर ये देखिए हवन कुंड है। यहाँ पर लोग अपना जिसको हवन पूजा कराना रहता है अपना कराते हैं लोग। और वहाँ पर जहाँ पर पीपल का पेड़ है वहाँ पर भैरव बाबा जी का स्थान है। तो मैं चलिए दिखा देता हूँ आप लोग, ये यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पर काफ़ी साफ़ सफाई है और काफ़ी यहाँ आने के बाद भाई मुझे बहुत अच्छा लगा, काफ़ी शांति महसूस हो रही है। ये आप लोग देख सकते हैं ये भैरव बाबा का स्थान है। और यहाँ पर ये देख सकते हैं अगर आपको प्रसाद लेना है या कुछ खाने पीने की वस्तु लेना है तो यहाँ पर एक गुमती आप देख सकते हैं, यहाँ से आप ले सकते हैं। और जस्ट बगल में यहाँ पर ये देखिए एक धर्मशाला है, यहाँ पर शादी भी शायद शादी भी यहाँ पर होती है। और ये राध जो कि राधे मोहन जी थे सांसद, उनके द्वारा यह दिया गया है। ये था ये था पूरा यहाँ का एरिया। और जस्ट बगल में यहाँ पर हनुमान जी का मंदिर है। तो चलिए मैं आप लोगों को पहले हनुमान जी का दर्शन करा देता हूँ, फिर यहाँ के फिर उसके बाद मैं आप लोग को ब्रह्म बाबा के बारे में जानकारी दूंगा। और ये सामने आप लोग देख सकते हैं ये हनुमान जी का मंदिर है। मैं आप लोग को चलिए दर्शन कराता हूँ। और ऊपर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है श्री हनुमान गढ़ी श्री श्री एक सौ आठ श्री संत त्रिवेणीदास जी त्यागी जी महाराज। यहाँ पर लिखा गया कि कर कमलों से इस मंदिर का निर्माण कार्य हुआ है। तो यहाँ पर पहले भाई आठ दस साल पहले या मान लीजिए और पीछे जाएंगे तो यहाँ पर कुछ नहीं था, बहुत कम यहाँ पर निर्माण कार्य चला हुआ था। और उसके बाद यहाँ पर काफ़ी परिवर्तन हुआ है। और ये सामने आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये हनुमान जी का मंदिर है। जय बजरंगबली महाराज। ये आप लोग देख सकते हैं और दर्शन कर सकते हैं। मैं आप लोग को वीडियो के माध्यम से दर्शन करा करार दे रहा हूँ। अभी आप लोग को मैं माधवानंद बाबा जी का भी दर्शन कराया और हनुमान जी का भी दर्शन करा दिया आप लोग को वीडियो के माध्यम से। और यहाँ पर भी लिखा गया है निर्माणकर्ता जो त्रिवेणी संत त्रिवेणीदास जी महाराज हैं उनका यहाँ पर नाम दिया गया। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर महेंद्र बाबा जी हैं जो कि यहाँ पर मंदिर में पूजा करते हैं। जय सीताराम बाबा।
इसी तरह।
आप यहाँ पर हर समय रहते हैं बाबा, हनुमान जी का पूजा करते हैं और माधवानंद बाबा जी का कितने दिन से हैं बाबा जी आप यहाँ पर?
हाँ। हाँ करते हैं। अरे अभी हमको हो गया मतलब वो बाबा पहले थे एक, वो चले गए, तो हमको उम्मीद है कि लगभग छः सात महीना तो हो ही गया।
जी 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 जी। आपको यहाँ पर तो यहाँ पर भैया हैं और यहाँ पर देख सकते हैं बाबा भी बैठे हैं। तो मैं इन लोग से बाबा से जानने की कोशिश करूँगा जो यहाँ पर पूजा करते हैं कि थोड़ा माधवानंद बाबा के बारे में बताएं। तो भैया आपका नाम क्या है?
जी मनोज कुमार सिंह पप्पू, ग्राम पहुंचूर मदनही, श्री माधवानंद बाबा पावन धरती से हमारे बा, बाबा के चार गांव के पूज्यमान लोग हैं।
जी। जी। जी जी। जी।
बनगावा, मदनही, रेवसा, सिसौड़ा, ये और बासाबन, बक्सा, ये सब लोग बाबा के अति पूजा करते हैं।
जी। जी। जी।
सबकी श्रद्धाएं पूरा होती है।
जी।
और यहाँ जो है बाबा हम लोग बाप दादाओं ने मुझे बताया है कि बाबा जब इधर से जा रहे तो उनको प्यास लगी थी।
जी। जी जी।
उन्होंने जो है आया तो जो है दो लड़के लड़कियां खेल रहे थे भाई बहन, और उन्होंने पानी मांगा तो बेटा ने नहीं दिया लेकिन बेटी ने दिया।
जी जी।
तो बाबा ने कहा कि धियनिया की जय हो, पुतनिया की क्षय हो।
अच्छा अच्छा भैया। अच्छा, बाबा ने ऐसा बोला था।
उन लोगों ने कहा जी बोला है।
जी।
तो हम लोगों के बीच में जो है अगर मैं खड़ा हूँ और मेरी सिस्टर खड़ी है तो बहन का पहले होता है, बेटा का बाद में होता है।
जी। जी। अच्छा, मतलब बहन का पहले बाबा सुनते हैं।
जी जी, बहन का पहले सुनते हैं और बेटा का बाद में सुनते हैं।
अच्छा अच्छा।
लेकिन सब सब लोगों का ध्यान में रखते हुए सबका विकास हुआ यहाँ।
जी। जी।
सबके लोगों के बीच में बाबा दिलों में रहते हैं।
जी।
अगर किसी के पैरों में ठोकर लगे तो कहते हैं जय बाबा मुझे बचा लिया। कोई दुख हो कोई सुख हो तो बाबा का ही नाम हर बच्चों के भी, बच्चा हो बुढ़ा हो जिसका भी नाम है बाबा का ही नाम आता है।
तो यहाँ पर काफ़ी भीड़ होती होगी।
बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। अगर देखना चाहते हैं तो सावन में आके देखिए बाबा का हमारा चमत्कार।
ये अच्छा अच्छा।
इसके बाद जो है नवंबर दिसंबर के समय पूर्णमासी जब आती है उस समय उसमें छठी के दिन बाबा का मेला लगता है।
हाँ। जी।
इनकी वर्षगांठ मनाई जाती है, तीन दिन का होता है।
जी।
उस समय फिर बाबा को आके देखिए आप। इसी परिसर में लोग आते हैं, लोग बड़े बड़े प्रतिनिधियों ने आता है और कहता है कि मैं बाबा को ये कर दूंगा वो कर दूंगा, लेकिन
जी। और करता कुछ नहीं।
कुछ करता नहीं है।
कोई कुछ नहीं करता है। सिर्फ एक तो बस एहसान है राधे मोहन सिंह का, जो उस समय जो चेयरमैन थे सपा से, और उन्होंने जो है हमारे धर्मशाला में बहन बेटियों की शादी करने के लिए जी उन्होंने बहन बेटियों को शादी करने के लिए दिया।
जी। अच्छा अच्छा। अच्छा, पीछे जो वहाँ पे धर्मशाला बना है। जी।
लेकिन बहुत लोग आए, राजकुमार गौतम आए, कौन महेंद्र पांडे आए, बहुत लोग आए।
जी।
इसके बाद नेताओं ने कोई बाबा को आश्वासन दे के चला गया, कोई मेरे बाबा का सहारा नहीं हुआ।
अच्छा अच्छा, मतलब
और मैं चाहता हूँ, विनती है, रिक्वेस्ट है कि मेरे बाबा का सुंदरीकरण हो जाता तो हम लोग का जीवन धन्य हो जाता। अपने जन्म को तो हम लोग मान लेते कि हम लोग जन्म सिद्ध हो गए।
अच्छा भैया, यहाँ पर लोग जो बताते हैं लोग की मनोकामना भी अपना पूर्ण हो जाता है, बताते हैं।
हाँ जी भैया, बाबा को जो जी अच्छा देखिए, मैं ही सामने खड़ा हूँ।
अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो उसको अगर बाबा जी को। जी जी।
2023 फरवरी को हमको इन्वर्टर से लाइन मारा था।
अच्छा, आपको इन्वर्टर से लाइन मारा था।
जी जी लाइन मारा था।
जी।
और मैं यहाँ से बेहोश बेहोश होकर ट्रामा सेंटर गया।
जी।
बहुत इलाज हुआ, बहुत धर बहुत कुछ किया हमने, कोई सात हज़ार आठ हज़ार दवा का खर्चा लगता था जी।
तो रोज का?
लेकिन हमारे गुरुजी, अब तो गुरु का नाम नहीं लिया जाता, उनके पुत्र जो है ये है का काला राहुल त्रिपाठी, वो गुरुजी ने कहा कि बाबा की सेवा करिए, आपका सब कुछ खत्म हो जाएगा।
जी। जी। अच्छा अच्छा भैया।
और मैं तब से मैं बाबा का सेवा करता हूँ। डेली सुबह सुबह आके बाबा का दर्शन करता हूँ, धोता हूँ, पोछता हूँ। जो अभी बाबा का मूल फूल माला लगा जो सजा हुआ है, मेरे हाथ से ही सजा हुआ है।
जी जी। अच्छा।
मैं ही उनको डेली फूल से सजाता हूँ, सुबह दीपक आके जलाता हूँ।
जी।
और जो उन्हीं की देन है कि आज मैं एक रुपए की दवा नहीं खाता हूँ और मैं खड़ा हूँ, मेरे कमर की दर्द खत्म हो चुकी है।
जी।
ये सब बाबा की कृपा।
और जो कि आप ट्रामा सेंटर में थे।
जी ट्रामा सेंटर में मैं था और बाबा की कृपा है कि आज पंद्रह रुपए की दवा में मैं आज ठीक हूँ।
ठीक है।
मैं अच्छा आठ महीने से दवा बंद हो गई। उसकी पीरियड में उन लोगों ने कहा कि शंकर जी का मंदिर बन रहा है, शंकर जी के मंदिर में आप सहयोग करिए।
जी। जी।
और डॉक्टर कहा था एक किलो वजन, वजन नहीं उठाना है और न आपको जो है एक बाल्टी पानी उठाना है, न कहीं गाड़ी चलाना है।
जी। जी।
लेकिन बाबा से परमिशन लिया हमने और पूरे चारों पांचों गांव अदर गांव जाके लोगों से भीख मांगा और शंकर जी का मंदिर बनवाया, स्थापना किया।
जी। अच्छा।
हमारे भतीजा चंदन सिंह से, चंदन सिंह थे, सतीश सिंह, सतीश तिवारी थे, सब उन्हें राहुल थे और बहुत सारे लोग, महेंद्र भैया थे बासाबन के, ये सभी लोगों के गांवों से सहयोग से मेरा शंकर जी का मंदिर बना।
जी जी। मतलब बहुत सारे लोग थे। जी जी। जी।
और मैं समाज या जनता से यही विनती करता हूँ कि एक बार मेरा सहयोग करें और मेरी माधवानंद ब्रह्म बाबा का सुंदरीकरण हो जाए और बाउंड्री हो जाए।
जी। जी।
मैं अपने जन्म को सिद्ध मानता हूँ।
हाँ, तो यहाँ पर जो सांसद विधायक है, आप लोग उनसे संपर्क नहीं करते हैं क्या?
जी जाते हैं, आते हैं, बुलाते हैं, कहते हैं, लेकिन बाद में हम लोग को रोने के सिवा हंसने का भाग है।
जी। अभी उस साइड में मैं गया था पीछे, तो उधर कंस्ट्रक्शन का कुछ काम चल रहा था।
जी उधर जबरदस्ती यहाँ गांव पर प्रधान सुरेश बिंद ने जबरदस्ती गांव समाज जमीन गांव समाज घोषित करके जल निगम की टंकी लगवा दिया बाबा के मंदिर में।
जी।
चार बीघा चार बीसा बाबा की जमीन है
अच्छा, जो ब्रह्म बाबा के नाम से चार बीघा चार बीघा जमीन है।
जी, उनके नाम से नहीं था, लेकिन लोगों की पंचायत ने छोड़ दिया था।
जी। अच्छा, लोक पंचायत ने छोड़ दी।
तो लेकिन कुछ दिन में कागज बाबा का, बाबा के नाम से कागज था, फिर वहां से पचासी के बाद कागज बाबा का उड़ गया, कहाँ गया समाज को किसी को पता नहीं।
जी जी। अच्छा।
दूसरी बात, इससे पहले पूर्व प्रधान ईश्वरदेव यादव थे, जो कि उनको कहा गया था कि भैया तीर्थ उधर लैट्रिन बना दिए होते तो आज टंकी नहीं बनी होती, लेकिन उन्होंने किसी दक्षिण छोर में बाबा की पचास मीटर दूरी नहीं है, वहां पर उन्होंने लैट्रिन बनवा दिया और बाबा के स्थान पर लैट्रिन मंदिर से दस कदम दूरी पर लैट्रिन बना है।
अच्छा अच्छा। जी। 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 अच्छा।
बताइए ये स्थान है कि ये जो है क्या है,
सही बात है, दूर होना चाहिए।
दूर होना चाहिए था, लेकिन ऐसा ऐसा व्यवहार किया गया है।
जी जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और बाबा आप भी कुछ बताना चाहेंगे?
वही बाबा की महिमा बहुत अच्छी है।
बहुत अच्छी, यहाँ पर दूर दूर से लोग आते हैं दर्शन।
हाँ, दूर दूर से लोग आते हैं, उनकी मनोकामना पूर्ण होती है और उनकी पूजा में भी कोई मतलब बहुत ज़्यादा खर्च भी नहीं है।
जी।
उसके बाद में तो आप करिए, लेकिन इनको एक लोटा जल अगर सपर जाए तो एक लोटा जल ही दे दीजिए, इससे ही भी बाबा संतुष्ट रहते हैं।
जी जी। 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 जी जी। जी जी। अच्छा अच्छा।
और हम लोगों के पूर्वजों से पहले से ही हैं और इनकी पूजा होती है, मनोकामना पूर्ण होती है।
यहाँ पर हनुमान जी का भी मंदिर, तो लोग हनुमान जी का भी दर्शन।
जी जी, हनुमान जी का मंदिर, वो संत त्रिवेणी दास जी जो है बालक थे, वो 2000 में एक दो वर्ष पहले आए, यहाँ पर तपस्या किए और उन्हीं ने इन्हीं की कृपा से जब उनके ऊपर कृपा इनकी हुई, उन्हों इन्होंने उनको आदेश दिया।
जी जी। जी जी। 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 अच्छा अच्छा। अच्छा, बाबा ने आदेश दिया तब बना है।
हाँ हाँ, उनको उनको महाराज जी को जो है
जी
जी।
ये आदेश दियो, वो मंदिर बनवाए। और एक जो है शंकर जी का जो फान करके छोड़े हुए हैं, पड़ा हुआ है, हाँ निर्माणाधीन है।
अच्छा अच्छा। अच्छा, अभी अभी यहाँ निर्माणाधीन है शंकर जी का मंदिर। अभी शंकर जी का मंदिर यहाँ पर बनेगा।
जी जी, ये तो पुराना शंकर जी का था, ये
जी जी।
ये अति प्राचीन मंदिर है।
अजी बहुत प्राचीन था जब ये बाबा से तभी से, तो उनका ये लोग जीर्णोद्धार जनता ने किया।
अच्छा अच्छा। जी जी।
और भैया आप बता रहे थे कि समाधि स्थल आपका।
जी बाबा का असली स्थान ब्रह्माइन माई का यही है।
अच्छा।
ब्रह्म बाबा ब्रह्माइन माई का समाधि स्थान ये है।
जी।
इसके बाद यहाँ से जब दिक्कत होने लगी तो लोगों ने सब मिल के वहाँ मंदिर बाबा का बनवाया।
अच्छा, वहाँ पे मंदिर बनाया गया
जी बनवाया, गुंबज बनवाया। इसके बाद लोगों ने जो है शुक्र और सोमवार बाबा का दिन है, अति लोग आते हैं, जिसकी मनौती होती है शुक्र सोमवार को आता है।
जी। अच्छा।
और जी ज़्यादा भीड़ होती है और बाबा का ये दिन है शुक्र और सोमवार।
यहाँ पर शुक्र सोमवार को मतलब ज़्यादा भीड़ होती है। शुक्र और सोमवार।
जी हाँ, तो आके बाबा का दर्शन करते हैं, पूजा करते हैं।
ठीक। हाँ।
आते तो हमेशा लोग हैं, लेकिन शुक्र सोमवार बाबा के पूजा के मनौती के दिन आते हैं लोग, जो शुक्र सोमवार को मनाया जाता है।
कुछ ज़्यादा। अच्छा अच्छा भैया। ठीक भैया, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जय सीताराम।
जय सीताराम। तो फ्रेंड्स ये था पूरा माधवानंद बाबा जी का व्यू और मैंने यहाँ के बारे में जानने की भी कोशिश की। मैंने यहाँ पे जो लोग भैया थे उनसे भी बात किया, यहाँ के जो बाबा थे उनसे भी बात किया, पूरा यहाँ के इतिहास के बारे में उन्होंने बताया। I hope कि आप सभी लोग को ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको इस तरह की वीडियो मिलती रहे, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो बनाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं एक नए ब्लॉग में एक नए प्लेस पे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद। और मैं एक चीज़ आपसे बताना भूल गया, बीच में ब्लॉग नहीं आ रहा था, उसका रीज़न था, आप लोग जानते ही इस समय भाई गेहूं की कटाई चल रही थी, तो मैं एक किसान फैमिली से हूँ, तो भाई कुछ काम घर पे भी रहता है, इसलिए मैं कहीं जा नहीं पा रहा था, उसके लिए सॉरी। आप आपको ब्लॉग मिलते रहेंगे। तो बस इन्हीं शब्दों के साथ इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय बजरंगबली, जय माधवानंद बाबा।